सवाल ये है कि कृष्ण की फिलॉसफी गीता का इस्तेमाल भारत में व्यापार को बढ़ाने के लिए कैसे कर सकते हैं?
I haven't
मैंने गीता नहीं पढ़ी है। सच में मैंने नहीं पढ़ी है। माफ़ कीजिएगा, क्योंकि मेरे लिए मेरी अपनी दृष्टि ने मुझे कभी निराश नहीं किया है, इसलिए मैं हमेशा सभी ग्रंथों से दूर ही रहा, क्योंकि मैं खुद को अलग अलग चीज़ों से भरना नहीं चाहता था। सिर्फ़ एक चीज़ जो मैंने सीखी और जो मैं आज भी करता हूँ, अगर मैं किसी चीज़ को देखता हूँ या किसी इंसान को देखता हूँ तो उसका अतीत, वर्तमान और भविष्य जान जाता हूँ। मैं उन पर इतना ध्यान देता हूँ। मैं ऐसे नहीं देखता। जब मैं देखता हूँ तो अपना सब कुछ लगाकर पूरी तरह देखता हूँ। अगर आप पर्याप्त ध्यान दें
If you pay enough attention, there is nothing that will not yield.
तो ऐसा कुछ नहीं जो आप नहीं जान सकते। तो कभी भी मेरे पास ग्रंथों को ढूँढने का कोई कारण या ज़रूरत नहीं रही।
With all… with all uh, respect and regard for them,
मैं सभी ग्रंथों का आदर और सम्मान करता हूँ। मैं उनका विरोधी नहीं हूँ। बात बस इतनी है कि मेरे पास कभी समय ही नहीं था। ये पूरी प्रक्रिया इस तरह शुरू हुई। जब मैं बहुत छोटा था, मुझे समझ आया कि मुझे कुछ भी नहीं पता। देखिए, अगर आप ये समझ जाते हैं कि आप नहीं जानते, अगर आपको पूरी तरह से ये एहसास होता है कि आप कुछ भी नहीं जानते, तो ध्यान देना स्वाभाविक होगा, क्योंकि आप सब कुछ जानते हैं। मैं इस आदमी को जानता हूँ, इसे जानता हूँ, इसे इसे इसे। आप बस कल्पनाएँ कल्पनाएँ और कल्पनाएँ करते हैं। खैर, मैंने इसका अलग तरीके से उपयोग किया है, लेकिन अगर आप बिज़नेस कर रहे हैं, अगर ये बिज़नेस के इरादे से है, सारे अवसर सिर्फ़ एक ही इंसान की ओर जाते हुए दिखते हैं, किसी और की तरफ़ नहीं। ऐसा होने का सिर्फ़ एक ही कारण है कि वो कुछ देख पा रहा है जो दूसरे लोग नहीं देख पा रहे। ऐसा नहीं है कि वो दूसरों के लिए मौजूद नहीं है। कोई इसे देख पा रहा है और दूसरे नहीं देख पा रहे। मूल रूप से एक लीडर का अर्थ होता है कि आप कुछ ऐसा देख पा रहे हैं जो दूसरे नहीं देख पा रहे।
तो बिना किसी इरादे के ध्यान देना, बस ध्यान देना, इसी की कोशिश हम दोपहर में कर रहे थे। किसी खास चीज़ पर ध्यान न देकर बस ध्यान का अभ्यास करना, ध्यान देने का बहुत ऊँचा स्तर, जिसमें कोई केंद्र न हो, लेकिन जब आप इसे केंद्रित करें तो किसी भी चीज़ को जान जाएँ। ऐसा ध्यान कुछ भी जानने से नहीं चूकता। तो मैंने हमेशा अपने ध्यान को ऊँचा उठाने और तेज बनाने पर ध्यान दिया। कभी भी कुछ याद करने पर ध्यान नहीं दिया, क्योंकि आप जो इकट्ठा करते हैं वो आप नहीं हैं। मूल रूप से आप अपने होने के बारे में सिर्फ़ इसलिए जानते हैं क्योंकि आप फ़िलहाल थोड़ा ध्यान दे पा रहे हैं। मान लीजिए आप सो जाएँ और आपका ध्यान खो जाए तो आपको यह भी नहीं पता होगा कि आपका अस्तित्व है। इसलिए आपके अस्तित्व का आधार ही ध्यान है। और इस ध्यान को किसी भी चीज़ का बंधक होने की ज़रूरत नहीं है। आपको बस अपने ध्यान को तेज करना होगा। देखिए, अगर आपके हाथ में चाकू हो तो यह ज़रूरी नहीं कि आप इससे बस सेब ही काटें। अगर आपके पास काफ़ी तेज चाकू है तो आप इसे कुछ भी काट सकते हैं, लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है कि चाकू काफ़ी तेज होना चाहिए। इसलिए अगर आपका ध्यान काफ़ी तेज है, किसी खास चीज़ पर नहीं, अगर आपका ध्यान ही बहुत तेज हो चुका है और अगर आप कोई खास काम करना चाहें तो आप उसमें सफलता पा सकते हैं। मुझे लगता है कि मुझे एक समय के अपने कारोबारों के बारे में कुछ बताना चाहिए। जब मैं आठ साल का था तब मेरे कारोबार शुरू हुए थे। मेरे अंदर एक अजीब तरह का गर्व था, इसलिए मैंने कभी अपने माता पिता से जेब खर्च के लिए एक रुपया भी नहीं लिया। मैंने छह या सात साल की उम्र में ही पैसे कमाने शुरू कर दिए थे। आठ साल की उम्र में मैं एक कुशल कारोबारी बन गया था। मैं सरल चीज़ें करता था और आज भी मैं मैसूर में जाना जाता हूँ क्योंकि मैं लोगों के घरों से सांप पकड़ता था। अगर मैं एक सांप पकड़ता तो वो मुझे पच्चीस रुपए देते। साठ के दशक में एक सात से आठ साल के लड़के के लिए पच्चीस रुपए लाखों के बराबर थे। मैं खुशी से झूमता था। वहाँ पर एक भोजन शोध संस्थान था, सीएफटीआरआई। हर शनिवार की दोपहर मैं वहाँ जाता था। मैं चार से पाँच सांप पकड़ता था और वे उन्हें नापते थे। मुझे ऐसे दिखाना पड़ता था। अगर वे तीन फीट से ज़्यादा लंबे होते तो मुझे पचास रुपए मिलते और अगर तीन फीट से कम होते थे तो पच्चीस रुपए मिलते थे। एक दोपहर में मैं सौ से डेढ़ सौ रुपए कमा लेता था। मुझे नहीं पता कि आप कल्पना कर सकते हैं या नहीं, साठ या सत्तर के दशक में आठ से दस साल के बच्चे के लिए डेढ़ सौ रुपए आज लाखों डॉलर्स की तरह है। ये रकम बहुत बड़ी थी और मैं हर जगह जाता था, जो भी चीज़ मेरे रास्ते में आ जाए।
I should tell you,
मुझे आपको अपने एक छोटे बिज़नेस के बारे में बताना चाहिए, जो एक बड़ा बिज़नेस बन गया। अपनी यूनिवर्सिटी के बाद, जहाँ मैंने कुछ नहीं सीखा, पर पास हो गया। बस एक चीज़ थी कि तब तक मैं अपनी मोटरसाइकिल पर पूरा भारत घूम चुका था। जब मैं भारत के बॉर्डर तक पहुँचा, तब मुझसे अचानक मेरे ड्राइविंग लाइसेंस के अलावा किसी चीज़ की मांग की गई। मुझे ये भी नहीं पता था कि पासपोर्ट जैसा कुछ होता है। देखिए, आज की तरह नहीं था। आज हर तीन चार साल के बच्चे को पता होगा कि उसके पास पासपोर्ट होना चाहिए। मेरी उम्र बीस साल से ज़्यादा थी, लेकिन मुझे नहीं पता था कि पासपोर्ट होना चाहिए। मैं बॉर्डर पर पहुँचा और फिर उन्होंने कहा, आपका पासपोर्ट कहाँ है? मैंने कहा, क्या? मेरे पास ड्राइविंग लाइसेंस है। वे बोले, नहीं, पासपोर्ट होना ज़रूरी है। फिर मैं नेपाल बॉर्डर से वापस मुड़ा और मोटरसाइकिल पर वापस आ गया। मेरा सिर्फ़ एक ही सपना था कि मैं मोटरसाइकिल पर दुनिया भर की सैर करूँ, इसलिए मैं कुछ करना चाहता था। मैंने एक तरह की खेती शुरू की, व्यावसायिक खेती। मैं पैसे कमा रहा था। मैंने सोचा कि मैं दो साल तक करूँगा और फिर चल पड़ूँगा, लेकिन इसी दौरान मेरे बिज़नेस अलग अलग तरीकों से बढ़ने लगे। मैं यही सब कर रहा था और फिर पास ही एक इंडस्ट्री शुरू होने वाली थी। वे एक वाटर ट्रीटमेंट प्लांट लगाना चाहते थे। मैं उस व्यक्ति को जानता था जो इसकी देखरेख कर रहा था। मैं वहाँ गया और उससे मिलने के लिए उसके ऑफ़िस में बैठा था। वे वाटर ट्रीटमेंट प्लांट के बारे में बात कर रहे थे। मैंने उनकी बातें सुनी, वे ड्राइंग देख रहे थे। मैंने पूछा, क्या मैं ये करने के लिए आवेदन दे सकता हूँ? क्योंकि ये मेरे खेत के पास है। वो बोला, नहीं नहीं, ये बहुत पेचीदा है। मुंबई और बैंगलोर से कुछ एक्सपर्ट आएँगे और करेंगे, तुम नहीं कर सकते। मैंने कहा, मुझे एक मौका दीजिए, देखते हैं। मैंने उससे फ़ाइल ले ली। मैं वापस आया और सब कुछ पढ़ा। फिर मैं तीन दिन बाद उसके पास गया और बोला, मैं ये कर सकता हूँ। वो बोला, ऐसा मत करो, तुम मेरे दोस्त हो, मैं ऐसा नहीं कर सकता। मैंने कहा, नहीं, बस मुझे टेंडर भरने दीजिए। उन दिनों नव कर्नाटक बुक स्टॉल हुआ करते थे। वे बस रूसी किताबें बेचा करते थे। वहाँ बड़ी साहित्यिक किताबें मिलती थीं। वहाँ लेव टॉलस्टॉय की वॉर एंड पीस दो रुपए में और इंजीनियरिंग किताबें एक या दो रुपए में मिलती थीं, सभी जिल्द बंद किताबें। मैंने वाटर ट्रीटमेंट प्लांट के बारे में दस किताबें खरीदी, अपने खेत में बैठा और दिन रात उनको पढ़ता रहा। मैंने खुद एक नई डिज़ाइन तैयार की, मैं वहाँ गया और एक लाख छिहत्तर हज़ार का टेंडर भरा। याद रखिए, यह सत्तर के दशक में हुआ था। सबसे नजदीकी टेंडर बत्तीस लाख का था, सबसे ऊँचा टेंडर साठ लाख से भी ज़्यादा था। उसने ये देखा और बोला, तुम मजाकिया आदमी हो, तुम ये नहीं करोगे। मैंने कहा, नहीं, मैं ये कर सकता हूँ। वो बोला, तुम ये कर ही नहीं सकते। ये देखो, सबसे नजदीकी टेंडर बत्तीस लाख का है और तुम बोल रहे हो एक लाख छिहत्तर हज़ार, तुम ये कैसे करोगे? मुझे एक दिन का समय दो, मैंने कहा। मैं वापस गया और फिर से किताबें पढ़ी।
मैंने कहा, मैं ये करूँगा। फिर वो बोला, नब्बे दिन में तुम्हें ये खत्म करना होगा और ये काम करना चाहिए। अगर ये काम नहीं करता तो अपनी लागत से तुम्हें इसे हटाना होगा और जगह साफ करके जाना होगा और मैं तुम्हें एक भी रुपया एडवांस नहीं दूँगा। मैं फिर से गया और किताबें पढ़ी। मैंने कहा, मैं ये कर सकता हूँ। मैंने ये काम सत्तर दिन से कुछ ज़्यादा समय में पूरा कर दिया। ऐसा करने में मुझे नब्बे हज़ार से कुछ ज़्यादा रुपए खर्च करने पड़े। एक ही बार में मैंने अस्सी हज़ार से ज़्यादा रुपए कमा लिए। लोगों को लगा ये तो हिट हो गया। वहाँ से मेरी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री शुरू हो गई। राजा रमन्ना वहाँ आरएमपी प्लांट के लिए आने वाले थे। वे एक हेलीकॉप्टर में सिर्फ़ साइट देखने के लिए आ रहे थे। वहाँ कोई भी नहीं था। मैं वहाँ गया और वहाँ एक इंजीनियर से मिला। वो अपना सिर फोड़ रहा था। अब मैं क्या करूँ? मुझे ये साइट मार्क करनी है। मैंने कहा, मेरे पास खूंटे हैं और सफ़ेद कपड़ा है। मैं जाता हूँ और आपके लिए साइट मार्क कर देता हूँ। मैंने साइट मार्क की पंद्रह मिनट के काम के लिए उन्होंने मुझे अड़तीस हज़ार रुपए दिए। मैं अपनी मोटरसाइकिल पर गया और खुद ही खूंटे गाड़ दिए। इस तरह से मेरा बिज़नेस शुरू हुआ और हम एक बड़ी कंस्ट्रक्शन कंपनी बन गए। हम बड़े बड़े काम कर रहे थे, लेकिन तभी मुझे आत्मज्ञान मिल गया, इसलिए मैंने वो काम छोड़ दिया।
धन्यवाद सद्‌गुरु जी, आपका बहुत धन्यवाद ये कहानी शेयर करने के लिए। धन्यवाद प्रोफेसर। हमारे पास बिल्कुल भी समय नहीं बचा है, वरना हम इसे कम से कम आधा घंटा और जारी रखते। ध्यान से सुनने के लिए दर्शकों को भी धन्यवाद।